Hello friends, welcome to NS classes. My name is Neetu. आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी अपडेट है। DSSSB ने जो अभी आपके एग्ज़ाम की डेट निकाली थी, तो बच्चे ये ना सोचें कि एग्ज़ाम जो है वो आपका पोस्टपोन हो सकता है, ठीक है। उससे पहले जो है आपका नोटिफिकेशन आया था अभी बहुत टाइम पहले, जिसमें आपकी कुछ वैकेंसियों का शेड्यूल बता दिया गया था कि अप्रैल में जो है आपके कौन-कौन से एग्ज़ाम जो है वो कंडक्ट करवाए जाएंगे, ठीक है। ये नोटिफिकेशन आया था आपका online examination for the post code of various department schedule in 19, 20, 22, 23 April, ठीक है, यानी कि मंडे से इनके एग्ज़ाम होने थे। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि DSSSB ने जो है इनका एडमिट कार्ड जो है वो कल रिलीज़ कर दिया है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं download admit card for online examination to be held on nineteenth twenty twenty two twenty three April 2021। तो बहुत ही बड़ी अपडेट है ये। मतलब अभी तक बच्चे शायद ये सोच के बैठे थे जिनका एग्ज़ाम था कि शायद जो है एग्ज़ाम कैंसिल हो जाए, लेकिन जो है गवर्नमेंट ने क्या किया है भाई, आपका एडमिट कार्ड जो है यहाँ से निकाल दिया है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि भाई अभी जो आपके DSSSB ने जो 2020 में फॉर्म भरे गए थे उनकी जो Exam date निकाली है, यानी कि मई, जून और जुलाई, तीन महीनों में आपको बताया गया है कि आपके सारे एग्ज़ाम जो है DSSSB की तरफ से हो जाएंगे। तो आप बिल्कुल ये ना सोच के बैठे कि भाई कोविड आ गया है और क्या पता अभी ऐसे ही निकाला हो और फिर बाद में जो है एग्ज़ाम को पोस्टपोन कर दिया जाए या फिर कुछ और ऐसे कर दिया जाए, तो बिल्कुल ऐसा नहीं होने वाला है। आप जो है बस थोड़ा सीरियस हो जाओ, अपनी पढ़ाई को जो है अच्छे से करो, ठीक है। मैं एक बार नोटिस और दिखा देती हूँ कि क्या नोटिस था और किस किस का जो है एग्ज़ाम होना था। हाँ जी, ये नोटिस जारी किया था 20 मार्च को, ठीक है, 20 यहाँ पर ये आया था, अच्छा सॉरी 26 मार्च को। तो इनका जो है शेड्यूल निकाल दिया गया था 19 अप्रैल मंडे को जो है, यानी कि अभी अप्रैल अभी नेक्स्ट अभी मंडे को ही, आज फ्राइडे है आपका, मंडे को पेपर है, ठीक है। तो इसका जो है जूनियर स्टेनोग्राफर और स्टोर कीपर का एग्ज़ाम होना है। उसके बाद 20 अप्रैल को फायर ऑपरेटर, 22 को स्टोर कीपर और food shift safety junior stenographer और 23 अप्रैल को आपका जूनियर स्टेनोग्राफर टेलीफोन ऑपरेटर, ठीक है। तो इन सब का जो है आपका एग्ज़ाम होना है और इनका सबका जो है एडमिट कार्ड भी निकाल दिया गया है। तो आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ी अच्छी खुशखबरी लगा लो भाई कि भाई विद इन 2 मंथ्स जो है वो आपका एग्ज़ाम कंडक्ट हो जाएगा। 2 मंथ्स भी ज़्यादा है, क्या पता उससे पहले ही डेट दे दी जाए। तो इसलिए जो है बिल्कुल अपना अपनी तैयारी को बिल्कुल ऐसे स्टार्ट कर दो। ये मत सोचो कि कोविड है, एग्ज़ाम पोस्टपोन्ड होंगे, ये होंगे, तो बिल्कुल ऐसा नहीं सोचो, आपका एग्ज़ाम होगा, डेफिनेटली होगा भाई, ठीक है। तो I hope आपको जो न्यूज़ है वो यूज़फुल लगी होगी। वो ये मैंने वीडियो इसलिए अपडेट की है ताकि बच्चे ये ना सोचे कि एग्ज़ाम जो है वो पोस्टपोन्ड हो रहे हैं, एग्ज़ाम नहीं होंगे, तो इसलिए जो है हम भी थोड़ा ढीले रहें, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप जो है आपको तैयारी करने की ज़रूरत है, ठीक है। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय एंड thank you.